नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो के अंदर एक ऐसी भाग्य रेखा के विषय में बात करेंगे कि अगर ये भाग्य रेखा किसी व्यक्ति के हाथ में होती है तो ऐसे व्यक्ति स्वयं अपनी मेहनत के द्वारा धनोपार्जन करते हैं, अर्थात ऐसे व्यक्ति अपने पुरुषार्थ के द्वारा धन कमाते हैं और अपने मन की जो भी इच्छाएं होती हैं उसको पूर्ण करते हैं। ऐसे व्यक्तियों को जो धन है ना तो पूर्वार्जित मिलता है ना पितरार्जित मिलता है। ये व्यक्ति स्वयं मेहनत करते हैं, स्वयं प्रयत्न करते हैं और अपने जीवन को सफल बनाते हैं, अपनी हर प्रकार की इच्छा को पूर्ण करते हैं। तो दोस्तों, इस रेखा को जानने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरी जानकारी, मेरी वीडियोस आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, यहां पे किसी व्यक्ति की जीवन रेखा होती है, यहां पे व्यक्ति की मस्तिष्क रेखा होती है और यहां पे व्यक्ति की हृदय रेखा होती है। तो दोस्तों, अगर आप देखते हैं किसी व्यक्ति की जो भाग्य रेखा है, यहां जीवन रेखा से लग करके प्रारंभ होती है और Shani Parvat तक पहुंचती है और Shani Parvat के ऊपर एक या दो खड़ी रेखाएं हैं। तो दोस्तों, ऐसे जो व्यक्ति होते हैं स्वयं अपनी मेहनत के द्वारा, अपने पुरुषार्थ के द्वारा धनोपार्जन करते हैं। ऐसे व्यक्ति अपनी मेहनत के द्वारा lakhpati, करोडपति बनते हैं। खूब धन कमाने के लिए ऐसे व्यक्ति प्रयत्नशील होते हैं, खूब प्रयत्न करते हैं, मेहनत करते हैं और अपने आप को धनवान बनाते हैं। ये जो धन है व्यक्ति को पितरार्जित या पूर्वार्जित प्राप्त नहीं होता है, ये व्यक्ति का अपनी मेहनत से कमाया हुआ धन होता है। ऐसे व्यक्ति अपनी सभी इच्छाओं को पूर्ण करते हैं। अगर व्यक्ति को घर बनाना है तो ऐसे व्यक्ति घर बनाएंगे, अपने धर्म पत्नी की जो भी इच्छाएं होंगी उसको पूर्ण करेंगे, अपने माता पिता की जो भी इच्छाएं होती हैं उसको पूर्ण करते हैं, अपने संतान का अच्छा भरण पोषण करते हैं, उनको अपने पैरों पर खड़ा करते हैं। अर्थात ऐसे जो व्यक्ति होंगे स्वयं मेहनत करेंगे और अपने जीवन को सफलता के शिखर तक पहुंचाते हैं। लेकिन दोस्तों, ऐसे व्यक्तियों के जीवन में विकास कब होगा? देखिए, इस आयु से लेकर के इस आयु तक ये व्यक्ति प्रयत्नशील रहते हैं, अर्थात मेहनत करते हैं। जहां से ये dhan rekha उदय हुई है उसी आयु से इन व्यक्तियों के पास धन आता है, अर्थात लगभग सात, चौदह, इक्कीस, अट्ठाईस, 28 वर्ष की आयु तक ये व्यक्ति धन कमाने के लिए पूर्ण रूप से प्रयत्नशील रहते हैं, खूब मेहनत करते हैं और इस आयु में आकर के इन व्यक्तियों के पास धन आ जाता है और जीवन के अंतिम समय तक व्यक्तियों के पास खूब धन रहता है। ऐसे व्यक्ति अपने जीवन की हर इच्छाएं पूर्ण करते हैं। वो कोई भी इच्छा हो इन व्यक्तियों की पूर्ण होती है। खूब धनवान ऐसे लोग होते हैं, lakhpati करोडपति ऐसे लोग बनते हैं जिन लोगों की जीवन रेखा से एक रेखा निकल करके Shani Parvat तक जाती है। इसके पश्चात दोस्तों कुछ लोगों के हाथ में ये जो भाग्य रेखा है यहां जीवन रेखा के साथ जुड़ करके चलती है और बहुत दूर तक जीवन रेखा के साथ जुड़ करके चलती है और उसके पश्चात अलग होकर Shani Parvat तक पहुंचती है। तो दोस्तों ऐसे जो व्यक्ति होते हैं इस आयु से लेकर के इस आयु तक धन के लिए दूसरे व्यक्तियों के ऊपर आश्रित रहते हैं। अर्थात ऐसे व्यक्ति जो होंगे इस आयु से लेकर इस आयु तक इन व्यक्तियों के पास स्वयं के पास धन नहीं रहता है। ऐसे लोगों का जो भरण पोषण है किसी दूसरे व्यक्तियों के द्वारा किया जाता है। अर्थात इनके माता पिता हो सकते हैं या इनके बड़े जो लोग होते हैं उनके द्वारा इन व्यक्तियों का भरण पोषण किया जाता है। ऐसे व्यक्तियों के पास इस आयु से लेकर के इस आयु तक धन को खर्चने की जो स्वतंत्रता होती है वो भी नहीं होती है। अर्थात इनके माता पिता के द्वारा जो धन इनको दिया जाता है बस उसी में ये लोग गुजारा करते हैं। इनके माता पिता जहां पे कहते हैं कि ये धन खर्च करना है उसी स्थान के ऊपर ये व्यक्ति धन को खर्च करते हैं। तो इस आयु से लेकर के इस आयु तक व्यक्ति के अंदर धन को लेकर के किसी प्रकार की स्वतंत्रता नहीं होती है। लेकिन जैसे ही ये भाग्य रेखा आपकी जीवन रेखा से अलग हो जाती है उसी समय से व्यक्ति के पास धन आ जाता है और व्यक्ति स्वयं से धन कमाने लगता है और जीवन के अंतिम समय तक व्यक्ति के पास धन रहता है। लेकिन दोस्तों इस आयु से लेकर के इस आयु तक व्यक्ति दूसरों पर ही आश्रित रहता है। अगर हम आयु की गणना करें तो वही लगभग सात, चौदह, इक्कीस, अट्ठाईस, लगभग अट्ठाईस वर्ष की आयु तक ये जो व्यक्ति है माता पिता के ऊपर आश्रित रहेगा। इसके माता पिता इसको जितना धन देंगे उतने में ही अपना गुजारा करेगा, जहां उनके माता पिता कहेंगे वहीं पे वो खर्चा करेगा। लेकिन जैसे ही आपकी भाग्य रेखा जीवन रेखा से अलग हो जाएगी उसी समय से ये व्यक्ति खूब चमकेगा, खूब धन कमाएगा। अच्छा धन ऐसे व्यक्तियों के पास रहेगा। जीवन की हर प्रकार की इच्छा को ऐसा व्यक्ति पूर्ण करेगा। जीवन के अंतिम समय तक इस व्यक्ति के पास धन रहेगा। तो दोस्तों इस प्रकार मैंने आपको बताया कि हमारे हाथ में कौन सी ऐसी भाग्य रेखा होती है जिसके होने से व्यक्ति स्वयं अपनी मेहनत के द्वारा धनोपार्जन करता है और अपने जीवन को सफल बनाता है। तो दोस्तों मुझे लगता है मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको समझ आ गई होगी, आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको अच्छी लगी हो तो आप मेरी वीडियो को लाइक कर सकते हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। फिर से मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए विषय के साथ। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद दोस्तों।